हेलो बच्चों, तो आज हम डिस्कस करेंगे नया टॉपिक और इसको बोलते हैं हम इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन, या इंग्लिश में इसको बोलते हैं ई एस आर। ठीक है, क्या बोलते हैं? ई एस आर या इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। ठीक है, क्या बोलते हैं? Electrophilic, electrophilic substitution, substitution reaction. ठीक है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन या ई एस आर, या हिंदी में इसको बोलते हैं इलेक्ट्रॉन स्नेही योगात्मक। हमने पढ़ा था अभिक्रिया, ठीक है, इलेक्ट्रॉन स्नेही योगात्मक अभिक्रिया हमने पढ़ा था। अब हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन। तो बच्चों, जैसे हमने पढ़ा था नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन, वैसे यहां पर हम पढ़ेंगे क्या? इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन। ठीक है, और जो बच्चों इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन है, ये अभिक्रिया किस पर होती है? अरोमेटिक यौगिकों पर होती है। और अरोमेटिक यौगिकों में, अरोमेटिक यौगिकों में यहां से बच्चों H plus चला जाए और E plus यहां पर आकर के जुड़ जाए। ठीक है, तो इस तरीके का प्रतिस्थापन कहलाता है, क्या कहलाता है? इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन। H plus चला जाएगा और E plus जुड़ जाएगा, H plus हटा, E plus जुड़ा, प्रतिस्थापन हुआ। ये प्रतिस्थापन किसने करवाया? इलेक्ट्रॉन स्नेही ने करवाया, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन। ठीक है बच्चों, तो एक बार इसकी क्रियाविधि देखते हैं हम। सबसे पहले हम देखते हैं इसकी क्रियाविधि। तो इस क्रियाविधि में जो पहला पद होता है उसमें, उसमें हम अभिक्रिया करवाते हैं किससे? इलेक्ट्रॉन स्नेही से। तो इलेक्ट्रॉन स्नेही से हमने रिएक्शन कराई, दोनों इलेक्ट्रॉन यहां आ जाएंगे, यहां पर माइनस, ये इसके साथ जुड़ जाएगा, और जुड़ जाएगा तो यहां पर तो आ जाएगा क्या? इलेक्ट्रॉन स्नेही। और जैसे हमने अल्कीन में करवाया था, दूसरे कार्बन पर आ जाएगा धनावेश। ठीक है, जैसे एक बार फिर से देखें अपन इसको, तो यहां पर मैंने इसको ऐसे बना लिया, तो ये समझने के लिए अच्छा हो जाएगा आपके लिए। ठीक है, पाई तोड़ दिया और ये पाई बंद को इसके अबंधित इलेक्ट्रॉन युग्म या लोन पेयर बना लिए, इस पर धनावेश आ गया। तो अब कोई इलेक्ट्रॉन्स नहीं आएगा तो ये ऋणावेश के साथ इसके साथ बंध बना लेगा, क्योंकि इसके पास लोन पेयर है, ये आपस में बंध बना के ये बना लेंगे। ठीक है, तो ये इसकी फर्स्ट स्टेप है, ये इसकी क्या है? पहला पद है। और ये बच्चों ये है अरोमेटिक यौगिक, ये क्या है? अरोमेटिक यौगिक, और जो बन रहा है वो है नॉन एरोमेटिक यौगिक। नॉन एरोमेटिक, नॉन एरोमेटिक कार्बधनायन है या मध्यवर्ती है। ठीक है, क्या है? मध्यवर्ती या नॉन एरोमेटिक कार्बधनायन है। अब क्या करें, अब हम क्या करें बोलो। अब ये जो पद था ये बहुत धीमा पद है। ये क्या है? बहुत धीमा पद है। क्यों धीमा पद है? क्योंकि एक एरोमेटिक यौगिक एक मध्यवर्ती में परिवर्तित हो रहा है और मध्यवर्ती का जो गुण है वो नॉन एरोमेटिक है। ठीक है, तो कुछ हद तक जो धनावेश है वो अनुनादी संरचना बनाता है और इससे कुछ हद तक इसको स्थायित्व मिलता भी है। ठीक है, कुछ हद तक स्थायित्व मिलता है। ठीक है, ये धनावेश पाई के साथ एक और बार अनुनादी संरचना बनाए और ऐसा बना सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से यहां पर क्या हो रहा है, जो धनावेश है वो अनुनाद द्वारा स्थायी तो हो रहा है और इस प्रकार से ये तीनों अनुनादी संरचनाओं के लिए हम एक अनुनादी संकर बना सकते हैं इस तरह से। सो डेल्टा प्लस यहां आएगा, ठीक है, डेल्टा प्लस यहां से यहां आएगा और यहां आएगा। ठीक है, तो इसको बोलते हैं अनुनादी संकर या इसको वीलैंड संकुल भी कहते हैं, वीलैंड संकुल। ठीक है, और या फिर इसको सिग्मा संकुल भी कहते हैं, सिग्मा कॉम्प्लेक्स या सिग्मा संकुल। ठीक है, तो ये इसके नाम है, ध्यान रखना। अब क्या है, फर्स्ट स्टेप में तो स्थायित्व कम हुआ, क्यों? क्योंकि एरोमेटिक था, इससे बन रहा है नॉन एरोमेटिक, अस्थायी बन रहा है, और यही अभिक्रिया की स्लो स्टेप या दर निर्धारण पद, धीमी पद हो जाती है। ठीक है, अब बच्चों जो सेकंड स्टेप होती है उसमें क्या होता है, देखो किसी तरीके से ये अपने स्थायित्व को वापस लाना चाहता है। किसी ने पूछा भाई तुमको क्या हो गया है, बोले हमको तो सिग्मा कॉम्प्लेक्स हो गया है, हमारी एरोमेटिक चली गई है, और ये बिल्कुल उदास उदास रहने लगता है। ठीक है, तो होता क्या है, होता क्या है, ये जो सिग्मा बंध है यहां से टूट जाता है और हाइड्रोजन यहां से उत्सर्जित हो जाता है H प्लस बन करके। ठीक है, H प्लस बन करके उत्सर्जित हो जाता है और कार्बन पर आ जाता है, कार्बन पर आ जाता है ऋणावेश, यहां है धनावेश, तो ये वापस, सॉरी मैंने यहां पर गलत लिख दिया, यहां था धनावेश, ठीक है, यहां पर क्या था, धनावेश था। एक मिनट रुको, ठीक है, तो यहां पर क्या था बताओ, इलेक्ट्रॉन्स नहीं आके जुड़ा। यहां पर पहले से एक H भी रहा होगा, ठीक है, हर एक कार्बन पर तो H है, हर एक कार्बन पर तो H है, ठीक है, तो ये इलेक्ट्रॉन्स ने ही जो है यहां पर आकर के जुड़ा, ठीक है, तो इस कार्बन पर एक H भी रहा होगा, इस कार्बन पर एक H भी रहा होगा, इस कार्बन पर एक H भी रहा होगा, ठीक है। अब क्या होगा बच्चों, ये सिग्मा बॉन्ड यहां से टूट जाएगा, ठीक है, और सिग्मा अगर बॉन्ड टूट जाएगा तो H प्लस बाहर हो जाएगा, और H प्लस बाहर हो जाएगा तो यहां पर तो धनावेश है, यहां पर ऋणावेश आ जाएगा, और ये आपस में बना लेंगे डबल बॉन्ड, और ऐसा होने से, ऐसा होने से दोबारा से एरोमेटिक गुण वापस आ जाएगा, ठीक है, दोबारा एरोमेटिक गुण वापस आ जाएगा। तो जिस कार्बन से H प्लस निकला, जैसे इससे निकला तो E प्लस यहां जुड़ेगा, ठीक है, जैसे यहां अगर हमने जोड़ा तो यहां से H प्लस को निकाल देंगे। तो यहां पर पहले पद में तो एरोमेटिक से नॉन एरोमेटिक बन रहा था, मतलब स्थायित्व कम हो रहा था, मगर दूसरे पद में ये नॉन एरोमेटिक से नॉन एरोमेटिक से वापस क्या बन रहा है, एरोमेटिक बन रहा है। ये मजेदार बात है, नॉन एरोमेटिक से क्या बन रहा है, एरोमेटिक। यही इसकी खास बात है, इसी को बोलते हैं इलेक्ट्रॉन्स नहीं प्रतिस्थापन या इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है। तो जो पहला पद है वो है ई प्लस का आक्रमण, जिससे कि सिग्मा संकुल या वेलेंट संकुल या अनुनादी संकर हम बनाते हैं, कार्बनायन बनता है जो कि अनुनाद द्वारा स्थायी होता है। और दूसरा पद है H प्लस का बाहर जाना, और इसी से स्थायित्व वापस आ जाता है। ये क्या होता है, फास्ट होता है, जल्दी होता है, ठीक है, अधिक दर से होता है, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं, ठीक है। अब बच्चों इसके बारे में हमें करनी और आगे बातचीत, इसके हम गुणों के बारे में करते हैं बात, ठीक है। किसके बारे में बात करते हैं, गुणों के बारे में करते हैं बात, ठीक है। तो इसमें देखो, इसमें देखो हम इसके गुणों के बारे में करेंगे बातचीत। सबसे पहली बात, जो इसमें धीमा पद है या स्लो स्टेप है, वही निर्धारित करता है क्या, वही निर्धारित करता है कि अभिक्रिया की दर क्या होगी, ठीक है, दर नियम क्या होगा। और पहले पद के हिसाब से हम दर नियम लिखते हैं। दर नियम क्या कहता है, दर बराबर दर नियतांक के एरोमेटिक यौगिक की सांद्रता इलेक्ट्रॉन स्नेही की सांद्रता, ठीक है, अरोमेटिक यौगिक की सांद्रता इंटू इलेक्ट्रॉन स्नेही की सांद्रता, ठीक है, और दोनों की घात एक एक, तो इसकी जो कोटि हो जाएगी वो दो हो जाएगी, ठीक है, इसकी कोटि क्या हो जाएगी, दो हो जाएगी। इसीलिए इस अभिक्रिया को हम क्या बोलते हैं, इसमें दो कोटि है या द्विआण्विक अभिक्रिया हम बोलते हैं, ठीक है, सेकेंड ऑर्डर या द्विआण्विक अभिक्रिया हम बोलते हैं इसको। बच्चों मॉलिक्यूलरिटी टू भी कहते हैं हम, ठीक है, मॉलिक्यूलरिटी टू, मॉलिक्यूलरिटी क्या है, दो है, मॉलिक्यूलरिटी टू है, ठीक है। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट बात है, वो ये है कि इसमें बन रहा है कार्बधनायन। क्या बन रहा है, कार्बधनायन, ठीक है, कार्बधनायन इसमें मध्यवर्ती है। तो यदि कार्बधनायन मध्यवर्ती है, कार्बधनायन मध्यवर्ती है, तो कार्बधनायन का स्थायित्व जितना अधिक होगा उतनी अभिक्रिया की दर अधिक होगी। मैं ये बोल सकता हूं कि अभिक्रिया की दर कार्बधनायन के, कार्बधनायन के स्थायित्व के, स्थायित्व के समानुपाती होगी, ठीक है, कार्बधनायन के स्थायित्व के समानुपाती होगी, ठीक है। मैंने बताया था ना आपको कि यहां पे देखो आप, ये फर्स्ट स्टेप में क्या हो रहा है, स्लो स्टेप है, ये धीमी पद है, इससे कार्बधनायन बन रहा है। तो अभी हमने लिया था टकला बेंजीन, ठीक है, इसमें कोई समूह नहीं था, इसमें मिथाइल, क्लोरो, NO2 कुछ लगाएंगे हम, ठीक है, एल्डिहाइड, कीटोन, तो क्या होगा फिर अब इसकी अभिक्रिया की दर उन समूहों पर निर्भर करेगी। कुछ समूह तो ऐसे होंगे जो कार्बधनायन की दर को बढ़ाएंगे, सॉरी कार्बधनायन के स्थायित्व को बढ़ाएंगे, दर को बढ़ाएंगे, और कुछ समूह ऐसे होंगे जो दर को कम करेंगे, ठीक है। तो वो हम बात आगे करेंगे, लेकिन इतनी बात याद रखना कि कार्बधनायन मध्यवर्ती बनते हैं और जो दर होती है वो कार्बधनायन के स्थायित्व के समानुपाती होती है, ठीक है, कार्बधनायन के स्थायित्व के समानुपाती होती है, ठीक है। तो ये दो पद में अभिक्रिया होती है, टू स्टेप में होती है, दो पदी अभिक्रिया है। अब एक और इंपॉर्टेंट बात जो आपको रखना है याद, वो ये है कि बच्चों ये जो अभिक्रिया है इसको थोड़ा अलग अपन लिखते हैं आगे, ठीक है। ये जो अभिक्रिया है इसका हम एनर्जी डायग्राम बनाते हैं, ठीक है, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, जो पहला पद है उसमें स्थायित्व कम हो रहा है तो इलेक्ट्रॉन्स नहीं आएगा, कार्बन से बॉन्ड बनाएगा, कार्ब धनायन बनाएगा, इस तरीके से होगा। तो यहां पे बच्चों स्थायित्व एरोमेटिक से नॉन एरोमेटिक बनने के चक्कर में स्थायित्व कम हो रहा है, और स्थायित्व जब कम होता है तो पहले पद में ऊर्जा बढ़ जाती है, क्योंकि स्थायित्व और ऊर्जा एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती है, ठीक है। स्थायित्व और ऊर्जा एक दूसरे के क्या है, व्युत्क्रमानुपाती है, तो ऊर्जा बढ़ जाएगी क्योंकि स्थायित्व कम हो रहा है। और इस प्रकार का अगर हम यहां पर पोटेंशियल एनर्जी लिखते हैं, ठीक है, और यहां पर हम रखते हैं टाइम, ठीक है, तो यहां ऊर्जा और यहां पर समय रिएक्शन के लिए, तो ये इस प्रकार का ग्राफ आता है, ठीक है। इस प्रकार के ग्राफ में हमें समझ में आना चाहिए कि ऊर्जा बढ़ेगी। ऊर्जा क्यों बढ़ेगी? क्योंकि ये था स्थायी, स्थायी होने की वजह से इसकी ऊर्जा कम थी, यह है अस्थायी और अस्थायी होने की वजह से इसकी ऊर्जा अधिक है, ठीक है। ये पहला पॉइंट है, जरूर याद रखना। दूसरा पॉइंट, जब इसमें से हम H प्लस निकाल लेंगे, जब इसमें से हम H प्लस निकाल लेंगे तो क्या होगा? H प्लस निकाल लेंगे, लोन पेयर आ जाएगा, डबल बॉन्ड बन जाएगा। ये रिएक्शन की क्या होगी? फास्ट स्टेप होगी। और इस फास्ट स्टेप में वापस से स्थायित्व हमें मिल जाएगा, स्थायित्व वापस मिल जाएगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है कि इसमें स्थायित्व वापस हमें मिल जाएगा और स्थायित्व वापस मिल जाएगा तो ये इसका अभिक्रिया का सेकंड स्टेप होगा, और सेकंड स्टेप से वापस से स्थायित्व हो रहा है तो ऊर्जा नीचे आ जाएगी। तो ये दो पद हैं और दोनों के लिए ये मैंने ऊर्जा का डायग्राम बनाया है। पहले इसको कॉपी करो, इसको समझो आप। ये फर्स्ट स्टेप है, यहां है बच्चों बेंजीन और यहां है, यहां पर क्या है, कार्बधनायन है जो कि मध्यवर्ती है, और यहां पर क्या है, यहां पर तो वापस बेंजीन बन गया और इलेक्ट्रॉन्स नहीं जुड़ गया, मजा आ गया, ठीक है। तो इसको जरा कॉपी करिए आप लोग जल्दी से। ओके बच्चों, तो ये क्या है, एनर्जी डायग्राम है, या ये है ऊर्जा आरेख, ठीक है। इसको हिंदी में बच्चों क्या बोलते हैं, ऊर्जा आरेख, ठीक है, ऊर्जा आरेख।
ठीक है बच्चों, एक चीज बताओ मुझे कि ये तो बहुत सिंपल था, समझ में आया। इसमें देखो पहला पद धीमा है और इसकी देखो एक्टिवेशन एनर्जी अधिक है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि ये धीमा पद है और धीमे पद के लिए हमें अधिक ऊर्जा चाहिए होती है। ठीक है, इसकी एक्टिवेशन एनर्जी ज्यादा होती है। ठीक है, अब इस बात को अपन थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं। इसमें हम लेते हैं बच्चों समस्थानिक। क्या लेते हैं? समस्थानिक। ठीक है, तो अब हमने बात करी ली इसके बारे में, तो इसको थोड़ा छोटा कर दिया जाए और छोटा कर दिया जाए। ठीक है, और बच्चों इसको अपन साइड में पटक देते हैं इस तरह से। ठीक है, अब थोड़ा ध्यान से देखो बच्चों, यहां पर हमने क्या लिया, बेंजीन लिया। अब हम इसमें समस्थानिक प्रभाव देखने जा रहे हैं। क्या देखने जा रहे हैं? समस्थानिक प्रभाव देखने जा रहे हैं। तो हमने लिया यहां पर C6H6, फिर हमने लिया C6D6, फिर हमने लिया C6T6। तो यहां पर तीनों हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम और ट्रिशियम एक दूसरे के समस्थानिक हैं, हम पहले भी बात कर चुके हैं। ठीक है, तो इसकी संरचना C6D6 की संरचना और C6T6 की संरचना कुछ इस प्रकार से बन जाती है। ठीक है, और हम एक चीज जानते हैं कि जो बंध ऊर्जा है, बॉन्ड एनर्जी है, बंध ऊर्जा है, वो C6T6 की सबसे, CT की सबसे अधिक होती है, फिर CD की और फिर CH की। ये समस्थानिक प्रभाव है और हम पहले से अच्छे से पढ़ चुके हैं। CT bond सबसे प्रबल, फिर CD, फिर CT, CH। ठीक है, CT सबसे प्रबल, फिर CD, फिर CH। ठीक है, अब इसमें देखो ध्यान से, अगर ये अभिक्रिया में C6H6 लिया जाए और D6 लिया जाए और T6 लिया जाए, C6H6 लिया जाए, C6D6 लिया जाए और C6T6 लिया जाए, और इन तीनों के दर की की जाए तुलना, इन तीनों के दर की की जाए तुलना। अब थोड़ा ध्यान से देखो, मैं एक ऐसा उदाहरण बना रहा हूं यहाँ पे, देखो ध्यान से कि हमने क्या किया, बेंजीन लिया था, और बेंजीन से हमने बोला कि भाई इलेक्ट्रोफाइल आ रहा है, तुम इससे रिएक्शन करो। इलेक्ट्रोफाइल आया, बेंजीन ने कहा आ जाओ, और क्या बना लिया, और इसने बना लिया, क्या बना लिया बच्चों, संकुल बना लिया, सिग्मा कॉम्प्लेक्स बना लिया, ठीक है, ये बना लिया। अब अगर यहां पर जो दूसरा पद, ये तो धीमा पद है, ठीक है, ये धीमा पद है, स्लो है, जो दूसरा पद है वो ये है कि यहां से H प्लस टूट जाए और दोबारा से ये अरोमेटिक गुण इसमें आ जाए। अगर आपने C6H6 लिया तो सबसे आसानी से ये बॉन्ड टूटेगा, और अगर यहां पर C6D6 रहा तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा टूटना, फिर अगर T6 रहा तो और ज्यादा बच्चों मुश्किल हो जाएगा। लेकिन इस बॉन्ड का टूटना क्या है, फास्ट स्टेप है। कौन सी स्टेप है, फास्ट स्टेप है। और अभिक्रिया की दर तो निर्धारित होती है आरडीएस से, स्लो स्टेप से, धीमे पद से, आरडीएस से। तो अगर आप थोड़ा ध्यान से सोचेंगे तो यहां पर इसका आगे जाना थोड़ा स्लो भी अगर हो गया तो भी वो अभिक्रिया की तीव्र स्टेप है, फास्ट स्टेप है, और वो पूरी अभिक्रिया की दर पर कोई प्रभाव डालने वाली नहीं है, ठीक है। तो मैं ये बोल सकता हूं कि अगर अभिक्रिया अनुत्क्रमणीय है, मतलब इरिवर्सिबल है, हो सकता है मैं हिंदी के वर्ड जो है थोड़े से गलत लिख दूं, लेकिन बच्चों आप तो सब समझदार हो, ठीक है, अनुत्क्रमणीय है, ठीक है, तो ऐसे में जो दर है वो सबकी बराबर होगी, सी सिक्स एच सिक्स की दर बराबर, सी सिक्स डी सिक्स की दर बराबर, सी सिक्स टी सिक्स की दर भी बराबर। और ऐसी अभिक्रियाएं ही ज्यादा होती हैं और हमें एक एक करके पढ़नी है। हेलोजनेशन या हेलोजनीकरण, नाइट्रेशन या नाइट नाइट्रीकरण, ठीक है, और हम पढ़ेंगे फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन, असाइलेशन वगैरह, ठीक है, एक एक करके बताऊंगा। लेकिन अगर अभिक्रिया उत्क्रमणीय है, अगर अभिक्रिया क्या है, उत्क्रमणीय है, मतलब पीछे जा सकती है, मतलब ये आगे भी जा सकता है, पीछे भी जा सकता है, ये आगे भी जा सकता है, पीछे भी जा सकता है, तो अभिक्रिया उत्क्रमणीय है। और दो ही अभिक्रियाएं हैं जो बच्चों उत्क्रमणीय हैं, एक है आयोडीनीकरण, आयोडीनेशन, और दूसरा है सल्फोनीकरण, जिसको बोलते हैं सल्फोनेशन।
तो ये दो अभिक्रियाएं हैं जो उत्क्रमणीय, बाकी सारी अभिक्रियाएं अनुत्क्रमणीय हैं, ठीक है। तो अगर अनु उत्क्रमणीय है तो मान लो कि यहां पर आपने डी लिया या टी लिया, तो क्या होगा, डी का टूटना मुश्किल है और टी का टूटना ज्यादा मुश्किल है। तो अगर आपने एच हटा के डी लगाया तो आगे जाना मुश्किल होगा, और आगे जाना अगर मुश्किल होगा तो अभिक्रिया पीछे चली जाएगी। कुछ अणु ऐसे होंगे जो बोलेंगे हमको आगे नहीं जाने दे रहे, सीडी बॉन्ड टूटा ही नहीं रहा है, तो वो पीछे चले जाते हैं। और पीछे अगर चले जाते हैं तो अधिक समय लेते हैं, क्योंकि आखिर अभिक्रिया तो पूर्ण होगी, फिर वो आगे जाएंगे, फिर अभिक्रिया करेंगे, तो टाइम ज्यादा लग जाएगा, और टाइम ज्यादा लग जाएगा तो दर कम हो जाएगी। मैं फिर से बोल रहा हूं कि अगर यहां पे उत्क्रमणीय अभिक्रिया है, अब यहां पे एच आपने लिया, इसको हटाया, डी लगा दिया, तो ये वाला पद धीमा हो गया। ये वाला पद अगर नहीं हो पा रहा है तो कुछ अणु पीछे चले जाएंगे क्योंकि उत्क्रमणीय है, और इसीलिए उनको फिर अणुओं को अधिक समय लगेगा अभिक्रिया को पूर्ण कराने में, ठीक है, दर कम हो जाएगी। तो बच्चों अगर अभिक्रिया क्या है, उत्क्रमणीय है, तो दर अधिक होगी किसकी, सी सिक्स एच सिक्स की, फिर होगी किसकी, सी सिक्स डी सिक्स की, और सबसे कम होगी किसकी, सी सिक्सटी सिक्स की। तो ये दर का क्या आएगा, ऑर्डर आएगा, क्रम आएगा। इसको बच्चों बहुत अच्छे से नोट करो, नोट्स बनाओ इसके, ठीक है। ये आपका सॉरी ये आपका सॉरी ये आपका फर्स्ट पेज है, अच्छे से मैंने पढ़ाया। फिर इसके कुछ गुणों के बारे में बातचीत करी। फिर ये जो सेवन पॉइंट था इसका मैंने ऊर्जा आरेख बनाया, ये सेवन पॉइंट है, ठीक है, ऊर्जा आरेख ये सेवेंथ गुण है। और फिर इसमें समस्थानिक प्रभाव मैंने आपको समझाया, ये पॉइंट नंबर एट है, ठीक है। तो इन सारे पॉइंट्स को अच्छे से करो। तो हम इसके उदाहरण देखेंगे, किसके उदाहरण, ठीक है, इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन के। करिए ना, कॉपी करिए। ओके बच्चों, अब हम बात करते हैं इनके उदाहरण की, और सबसे पहला उदाहरण है नाइट्रेशन, ठीक है। तो सबसे पहले हम नाइट्रेशन के बारे में बातचीत करते हैं। तो नाइट्रेशन का मतलब क्या होता है, बेंजीन से जब हम अभिक्रिया कराते हैं किसकी, HNO3 और H2SO4 की। देखो बच्चों, इसमें पूरा हाइड्रोकार्बन ये खत्म होते ही कंप्लीट हो जाएगा आपका, ठीक है। पर जैसे चैप्टर पर मैं आऊंगा तो मैं ये दोबारा इसकी क्रियाविधि एक एक स्टेप नहीं बताऊंगा, मैं बोलूंगा ये मैं पढ़ा चुका हूं, इसलिए इसको ये हाइड्रोकार्बन चैप्टर चल रहा है। तो जब अपन GOC टू या रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ते हैं तो हमारे कई सारे चैप्टर पूरे हो जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये मत सोचना इसमें बहुत सारे लेक्चर, वो सारे चैप्टर ही हैं, लेकिन मैं आपको एक सीक्वेंस में पढ़ा रहा हूं ताकि चैप्टर में जल्दी अच्छे से कंप्लीट करवा सकूं, ठीक है। तो बेंजीन पर हम इसको रिएक्शन कराते हैं तो इसको बोलते हैं हम नाइट्रोबेंजीन। क्या बोलते हैं, नाइट्रोबेंजीन।
और नाइट्रोबेंजीन में, ठीक है, ये नाइट्रेट नाइट्रीकरण मिक्सचर होता है, तो इसको बोलते हैं बेंजीन का नाइट्रीकरण, और ये होता है नाइट्रीकरण मिश्रण, ठीक है, या नाइट्रेटिंग मिश्रण, मिक्सचर, नाइट्रेटिंग मिक्सचर होता है, नाइट्रीकरण मिश्रण या नाइट्रेटिंग मिक्सचर होता है। अब इसमें हमारे पास एक HNO3, एक H2SO4। H2SO4 प्रबल अम्ल है और HNO3 दुर्बल अम्ल है, ठीक है। तो H2SO4 जो कि प्रबल अम्ल है, इसकी क्रियाविधि की बातचीत करें हम, तो H2SO4 जो कि प्रबल अम्ल है, ये H प्लस दे करके HNO3 का, ये HNO3 का बच्चों स्ट्रक्चर है। ये H प्लस कहां से आया? H2SO4 से। HNO3 में क्या उपस्थित है? ऑक्सीजन। इसको प्रोटोनीकृत कर दिया जाता है, ठीक है, इसको क्या कर दिया जाता है? प्रोटोनीकृत कर दिया जाता है, ठीक है। और यहां से हम H2O को निकाल देते हैं बाहर, और H2O को बाहर निकाल देते हैं तो यहां आ जाता है H2O और आ जाता है NO2 प्लस, ठीक है। और इसको बोलते हैं नाइट्रोनियम आयन। ये क्या है बच्चों? नाइट्रोनियम आयन है। और ये बच्चों नाइट्रोनियम आयन ही, नाइट्रोनियम आयन ही क्या है? क्या है बोलो? यही इलेक्ट्रॉन स्नेही है, नाइट्रोनियम आयन ही इलेक्ट्रॉन स्नेही है, और ये इलेक्ट्रॉन स्नेही बेंजीन पर आक्रमण कर लेता है, ठीक है। पहले ये NO2 प्लस आकर के जुड़ जाता है, ये धीमा पद या RDS होता है, इस तरीके से जुड़ जाता है। और जो दूसरा पद होता है उसमें ये H प्लस चला जाता है और दोबारा से ये एरोमेटिक गुण, ठीक है, ले आता है, H प्लस बाहर हो जाता है। तो ये इलेक्ट्रॉन स्नेही एरोमेटिक, ठीक है, क्या है? प्रतिस्थापन अभिक्रिया है। ये सारे इलेक्ट्रॉन स्नेही एरोमेटिक प्रतिस्थापन है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया ही था कि ये अनुत्क्रमणीय होता है। मैं इंग्लिश में लिखूंगा, अनुत्क्रमणीय मतलब इरिवर्सिबल होता है। और क्योंकि ये इरिवर्सिबल होता है तो जो दर होती है अभिक्रिया की दर, वो C6H6 की और C6D6 की और C6T6 की बराबर होती है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना नाइट्रीकरण। अब इसमें कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो पूछे जा सकते हैं, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो पूछे जा सकते हैं। इसको कॉपी कर लेना आप लोग, ठीक है। मैं इसको छोटा कर रहा हूं, छोटा, तब तक आप कॉपी कर लो इसको, ठीक है, वीडियो रोक करके करो कॉपी। अब बच्चों इसमें अगर अपन कुछ इंपॉर्टेंट बातचीत करें, यहां पर HNO3 का क्या रोल है?
देखो H O N O, sorry H N O three, H N O three का क्या रोल है? एच एन ओ थ्री का प्रोटोनीकरण हो रहा है और एच टू एस ओ फोर कर रहा है, प्रबल अम्ल है, ये क्षार की तरह भी यहां पर इसका व्यवहार है। और इस अभिक्रिया के लिए, ठीक है, ये बेस है, यहाँ क्षार है, ये ध्यान रखना। बहुत सारे बच्चे एच एच एन ओ थ्री क्या है सर? एच एन ओ थ्री अम्ल है, अम्ल नहीं है। इस अभिक्रिया में H प्लस क्या कर रहा है? H प्लस के साथ बंध बना रहा है, और जो H प्लस के साथ बंध बनाता है छोटू एटम के साथ, वो क्या कहलाता है? बेस। बेबी को बेस पसंद है, ठीक है, तो ये इसमें क्षार है या बेस है। दूसरी बात, जो इलेक्ट्रॉन्स नहीं है वो कौन है? वो NO2 प्लस है। NO2 प्लस इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, ठीक है। NO2 प्लस क्या है? इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, ठीक है। ये एक और इंपॉर्टेंट बात। इसके बाद बच्चों इसमें और क्या-क्या कॉम्बिनेशंस हैं जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बोलना भूल गया, ये बता ही दिया था। ये तीसरा, ये अनुत्क्रमणीय है और दर क्या होगी, सबकी बराबर होगी। चौथा पॉइंट ये है कि बहुत सारे कॉम्बिनेशन बन सकते हैं जो बेंजीन के नाइट्रीकरण में काम में आ सकते हैं। जैसे एच एन ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर आपने लिया तो एच टू एस ओ फोर प्रबल अम्ल है, ये तो काम में ले ही सकते हैं। दूसरा हम ले सकते हैं एच एन ओ थ्री के साथ क्या ले सकते हैं, एच सी एल ओ फोर, ये भी प्रबल अम्ल है। तीसरा हम सांद्र अवस्था में एच एन ओ थ्री ले सकते हैं, कॉन्सेंट्रेटेड, ठीक है, कॉन्सेंट्रेटेड ले सकते हैं। और कॉन्सेंट्रेटेड लेते हैं तो बहुत सारे एच एन ओ थ्री, ज्यादा सांद्रता होगी, और ज्यादा सांद्रता होगी तो ऐसी अवस्था में एक एच एन ओ थ्री तो अणु क्षार बन जाएगा और दूसरा एच एन ओ थ्री अणु H प्लस देकर के अम्ल बन जाएगा। तो इस प्रकार से दोबारा वही बन जाएगा एच टू ओ और एन ओ टू प्लस। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि सांद्र हम लेते हैं तो भी हम नाइट्रेशन करा सकते हैं, नाइट्रीकरण करा सकते हैं। तो ये हो गया एक, ये दूसरा, ये तीसरा, चौथा है बच्चों एन टू ओ फाइव, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। एन टू ओ फाइव ऐसे टूटता है, ठीक है, ऐसे टूटता है, एन ओ टू प्लस और एन ओ टू माइनस, इस तरीके से टूटता है, एन ओ थ्री माइनस, ठीक है। तो एन ओ टू प्लस इलेक्ट्रॉन्स नहीं हो जाता है। एक और है इसमें एन ओ टू सी एल ओ फोर, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये कैसे टूटता है? ये टूटता है एन ओ टू प्लस और ClO4 माइनस, इस तरह से टूटता है, ठीक है। और बच्चों अगर किसी क्वेश्चन में NO2 प्लस आ जाए तो ये तो हमारे लिए लॉटरी है, डायरेक्ट एरो के ऊपर NO2 प्लस दे दे तो इससे आसान क्या हो सकता है, ठीक है बच्चों। तो ये है बच्चों नाइट्रेशन की बातचीत, ठीक है, मैंने अच्छे से आपको समझा दिया, ध्यान रखना, इसको भी कॉपी करना। आपको दिख रहा हो ये, ये क्या हो गया, ठीक है, ये जरूर कॉपी करना, कुछ ज्यादा ही बड़ा हो गया, इसको कॉपी करना पहले, ठीक है, और फिर आप कॉपी करना इसको पूरे को, ठीक है, ओके। तो ये नाइट्रेशन है। अब हम सेकेंड रिएक्शन देखते हैं और इसको हम कहते हैं नाइट्रोसोएशन। क्या कहते हैं बच्चों? नाइट्रोसोएशन, नाइट्रोसोएशन, ठीक है। तो एक बार इसको देखें आप लोग, ठीक है। तो इसको नाइट्रीकरण कहते हैं, हमने देख लिया, और इसको नाइट्रोसोकरण कहते हैं, नाइट्रोसोकरण कहते हैं, ठीक है। तो इसमें देखो बच्चों, आप लिख सकते हो इसको नाइट्रोसोकरण। तो बच्चों नाइट्रोसो ग्रुप, ये तो NO2 तो नाइट्रोसो, नाइट्रो होता है और केवल NO लिखते हैं तो इसको बोलते हैं नाइट्रोसो ग्रुप। क्या बोलते हैं? नाइट्रोसो समूह। तो इसलिए इसको नाइट्रोसो बेंजीन कहते हैं और इस अभिक्रिया को नाइट्रोसोकरण कहते हैं, ठीक है, नाइट्रोसोकरण। और इसके लिए हम काम में लेते हैं, क्या काम में लेते हैं? NaNO2 और HCl काम में लेते हैं, ठीक है। क्या काम में लेते हैं? NaNO2 और HCl काम में लेते हैं, ठीक है बच्चों। इसकी एक बार अपन क्रिया विधि देखते हैं, ध्यान से देखो क्रिया विधि। तो इस क्रिया विधि में, इस क्रिया विधि में, ठीक है, ध्यान से अगर आप देखोगे तो बच्चों NaNO2 और HCl, NaNO2 और HCl ये आपस में अभिक्रिया करके नाइट्रस अम्ल बनाते हैं, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं? नाइट्रस अम्ल या नाइट नाइट्रस एसिड, नाइट्रस एसिड, ठीक है। तो NaNO2 HCl क्या बनाते हैं? HONO और NaCl। फिर क्या होता है? नाइट्रस अम्ल का प्रोटोनीकरण हो जाता है। क्या हो जाता है बच्चों? प्रोटोनीकरण, ठीक है। और प्रोटोनीकरण हो जाता है तो इस प्रकार से ये बन, बन जाता है, ठीक है, ये बन जाता है। फिर क्या होगा, यहां से H2 अणु निकल जाता है और ये बन जाता है H2O और हमारा प्यारा इलेक्ट्रॉन स्नेही, ठीक है, हमारा प्यारा इलेक्ट्रॉन स्नेही। और इस इलेक्ट्रॉन स्नेही को हम कहते हैं नाइट्रोसोनियम। क्या कहते हैं? नाइट्रोसोनियम कहते हैं। ठीक है, अब ये जो नाइट्रोसोनियम है ये बेंजीन से कर सकता है अभिक्रिया और यहां से H प्लस को निकाल सकता है, और जो अणु यहां पर बनता है वो बनता है नाइट्रोसोबेंजीन और H प्लस बाहर हो जाता है। तो ये दो पद में होता है, पहले NO प्लस जुड़ता है फिर H प्लस बाहर जाता है, दो पद में होता है। और इस रिएक्शन को हम कहते हैं नाइट्रोसोएशन। ये भी अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया है। ठीक है, कुछ बातें ध्यान रखना। यहां पर HONO क्या है? क्षार है, क्योंकि H प्लस ले रहा है, H प्लस के साथ बॉन्ड बना रहा है, क्षार है ये। ठीक है, इलेक्ट्रॉन स्नेही कौन है? NO प्लस है, ये इलेक्ट्रॉन स्नेही है, इलेक्ट्रॉन स्नेही है। ठीक है, एक और इंपॉर्टेंट बात, ये रिएक्शन भी क्या है? ये अभिक्रिया अनुत्क्रमणीय है, और अनुत्क्रमणीय होने के कारण, ठीक है, इसमें भी जो दर की बात हम करेंगे वो बराबर होगी किसके लिए? C6H6 के लिए, और किसके लिए? C6D6 के लिए, और किसके लिए? C6T6 के लिए। सबके लिए बच्चों दर क्या आएगी? बराबर आएगी। ठीक है, इसको कॉपी कर लीजिए। ओके बच्चों, इसके बाद नेक्स्ट अभिक्रिया हम देखते हैं हैलोजनीकरण। ठीक है, या हैलोजनेशन। ठीक है, हैलोजनेशन, हैलोजनेशन या हैलोजनीकरण। ठीक है, हैलोजनीकरण। तो बेंजीन से यदि हमें कोई हैलोजन लगाना है, सामान्य उदाहरण आज लेते हैं अपन, बाकी नेक्स्ट क्लास में बातचीत करेंगे। ठीक है, तो Cl2 और AlCl3 हमने लिया और यहां पर जो उत्पाद या प्रोडक्ट बनता है वो बनता है बच्चों क्लोरोबेंजीन। ठीक है, क्या बनता है? क्लोरोबेंजीन बनता है। ठीक है, तो क्लोरोबेंजीन में, ठीक है, ध्यान से आप देखो तो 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 इसमें अगर अपन थोड़ा ध्यान से देखें तो इसकी क्रियाविधि थोड़ा अपन अच्छे से समझते हैं।
तो इसकी जो क्रिया विधि है उसमें Cl2 क्या करेगा बताओ? Cl2 एक अणु है जिसमें क्लोरीन के पास, ठीक है, अबंधित इलेक्ट्रॉन युग्म है और इसकी अभिक्रिया को हम कराते हैं AlCl3 के साथ और यहां पर रिक्त पी कक्षक एल्यूमिनियम के पास उपस्थित होता है। ठीक है, क्या होगा, ये इसको इलेक्ट्रॉन युग्म दान करेगा क्योंकि इसके पास रिक्त पी कक्षक है। इसको लुईस क्षार भी कहते हैं, ठीक है, लुईस बेस या लुईस क्षार। तो ये क्या है, ये ना, ये क्या है, ये इलेक्ट्रॉन देने वाला समूह है, ठीक है, ये सॉरी ये लुईस अम्ल है, सॉरी ये क्या है, लुईस अम्ल है, और ये क्या है, लुईस क्षार है। तो बच्चों ये इसको इलेक्ट्रॉन दे देता है और क्लोरीन और एल्यूमिनियम के मध्य एक सिग्मा बंध बन जाता है, संकुल बन जाता है इस तरीके से। आप जानते हो ना, केंद्रीय मेटल परमाणु जब होता है तो संकुल निर्मित होते हैं। यहां पर भी क्या हो रहा है, संकुल निर्मित हो रहा है एल्यूमिनियम और कार्बन के बीच में, और एल्यूमिनियम पर आवेश आ जाता है माइनस और क्लोरीन पर इलेक्ट्रॉन देने के बाद धनावेश आ जाता है। अब क्या होगा बच्चों, ये टूट जाएगा क्योंकि ये प्लस चार्ज इस पर अस्थायी है, चला जाएगा और यहां पर बन जाएगा Cl plus और परमानेंटली क्लोरीन एल्यूमिनियम के साथ बॉन्ड बना लेगा, स्थायी रूप से बॉन्ड बना लेगा। लेकिन ये तो हमारे लिए खुशखबरी है। खुशखबरी क्यों है? क्योंकि हमारा तो इलेक्ट्रॉन्स नहीं निर्मित हो गया, मजा आ गया। हमारे लिए क्या निर्मित हो गया, इलेक्ट्रॉन स्नेही निर्मित हो गया, ठीक है। और वो इलेक्ट्रॉन स्नेही कौन है, Cl plus, ठीक है। और Cl plus को क्या बोलेंगे, क्लोरोनियम। क्या बोलेंगे, क्लोरोनियम। Br प्लस होता तो ब्रोमोनियम, ठीक है, I plus होगा तो आयोडीनियम, ठीक है। तो एक बार ये बन गया Cl प्लस, तो ये दो पद अभिक्रिया, दो पद में अभिक्रिया करके बेंजीन से H प्लस को हटा देता है और यहां पर जुड़ जाता है HCl प्लस, ठीक है। और इस प्रकार से अभिक्रिया संपन्न हो जाती है, H प्लस चला जाता है, Cl प्लस जुड़ जाता है। समझ में आई बात? तो ये दो पदों में होती है, एक पद में तो Cl प्लस जुड़ता है और दूसरे पद में ये क्या होता है, चला जाता है, और इसमें क्लोरो क्या होता है, हेलोजनीकरण होता है। तो बच्चों हेलोजनीकरण के बारे में और चर्चा हम अगले लेक्चर में करेंगे। फिलहाल कुछ बात अपन यहाँ पे कर लें। बात यह है कि ये लुईस क्षार है, लुईस अम्ल है, और हमारा जो इलेक्ट्रॉन स्नेही है वो Cl प्लस है, ये इलेक्ट्रॉन स्नेही है, इलेक्ट्रॉन स्नेही है। और एक और इंपॉर्टेंट बात, ये अभिक्रिया भी इरिवर्सिबल है या अनुत्क्रमणीय है।
अनुत्क्रमणीय है। और यदि ये अभिक्रिया क्या है, अनुत्क्रमणीय है, तो जो अभिक्रिया की दर है सी सिक्स एच सिक्स की, सी सिक्स डी सिक्स की और सी सिक्स टी सिक्स की, ये बराबर होगी। ठीक है, अनुत्क्रमणीय है इसीलिए दर क्या होगी, बराबर होगी। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात है, इसको कॉपी करिए। ओके बच्चों, तो हैलोजनीकरण के बारे में अब हम बातचीत करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए इतना ही। Thank you very much, bye bye.